Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, Uttar Pradesh का फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ चुका है और इसकी गवर्नमेंट सीट की cutoff 610 मार्क्स रही है। इस Video में हम गवर्नमेंट और प्राइवेट की cutoff के बारे में बात करेंगे, साथ ही ये भी चर्चा करेंगे कि आगे का स्टेप क्या होगा। तो सबसे पहले हम cutoff देख लेते हैं। तो सबसे कम cutoff बैरेज की गई है, इसमें यूआर category की 15,450 रैंक पर जिस कैंडिडेट के मार्क्स 610 थे उसको मिली है। बीसी category 16,990 606 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस की 16,979 रैंक वाले कैंडिडेट जिसके मार्क्स थे 606 को मिली है। एससी category की एक लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ four five seven marks, ST category तीन लाख पिचासी हज़ार सात सौ सत्ताईस rank two sixty five marks, URPH छः लाख पच्चीस हज़ार छः सौ पंद्रह रैंक एक सौ चौंसठ मार्क्स और बीसीपीएच की छः लाख चालीस हज़ार एक सौ चौबीस यानी वन फिफ्टी नाइन मार्क्स थे उसकी cutoff रही है ये। इसके बारे में हम इसके बाद में बाकी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की यूआर cutoff की बात करें तो केजीएमसी की 2568 रैंक पर छह सौ सत्तावन मार्क्स cutoff रही है। जीएसवीएम कानपुर की पाँच हज़ार पाँच सौ चौरासी छः सौ इकतालीस, एसएन आगरा की नौ हज़ार एक सौ साठ छः सौ अट्ठाईस। इसके बाद एमएलएन प्रयागराज की सात हज़ार तीन सौ पचपन छः सौ चौंतीस मार्क्स, एलएलआरएम मेरठ की आठ हज़ार एक सौ पचानवे छः सौ इकतीस मार्क्स, एमएलबी झांसी की दस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस छः सौ चौबीस मार्क्स, बीआरडी गोरखपुर नौ हज़ार पाँच सौ अट्ठासी छः सौ छब्बीस मार्क्स। इसके बाद सफ़ाई दस हज़ार नौ सौ सत्तानवे छः सौ बाईस मार्क्स, आजमगढ़ तेरह हज़ार चार सौ पचपन छः सौ पंद्रह मार्क्स। इसके बाद बांदा चौदह हज़ार सात सौ छब्बीस छः सौ बारह मार्क्स। इसके बाद में हम देखें इसमें आरएमएल लखनऊ की चार हज़ार पिचानवे रैंक पे सिक्स फोर्टी नाइन मार्क्स। इसके बाद में बदौन की चौदह हज़ार तीन सौ अट्ठाईस पर छः सौ तेरह मार्क्स, ग्रेटर नोएडा की आठ हज़ार सात सौ दो पर छः सौ तीस मार्क्स, बस्ती की पंद्रह हज़ार एक सौ नौ पर छः सौ ग्यारह, अयोध्या बारह हज़ार छः सौ बत्तीस छः सौ सत्रह मार्क्स, फिरोजाबाद चौदह हज़ार एक सौ चौवन छः सौ तेरह मार्क्स। इसके बाद शाहजहाँपुर की चौदह हज़ार छः सौ बानवे छः सौ बारह मार्क्स, अम्बेडकर ग्यारह हज़ार सात सौ उनसठ की छः सौ बीस मार्क्स, कन्नौज की ग्यारह हज़ार एक सौ सत्तासी छः सौ इक्कीस मार्क्स और जालौन की रही है इसमें बारह हज़ार दो सौ तिरानवे यानी छः सौ अट्ठारह मार्क्स और इसमें शाहजहाँपुर की रही है ग्यारह हज़ार एक सौ छियासठ यानी छः सौ इक्कीस मार्क्स कट ऑफ रही है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज यूपी की। अब प्राइवेट की बात करें तो नॉन माइनॉरिटी कॉलेज जो वरुणांजन मेडिकल कॉलेज है उसकी शाहजहाँपुर की one double eight cut off रही है। माइनॉरिटी की बात करें तो सबसे कम कट ऑफ एफ एच आगरा की रही है 115 मार्क्स। जैन माइनॉरिटी की cut off 182 marks cut off last cut off रही है। अब हम एक बार डेंटल की बात करें गवर्नमेंट केजीएमसी डेंटल की, तो यूआर कैटेगरी अठारह हज़ार सात सौ बहत्तर यानी छः सौ दो मार्क्स, बीसी कैटेगरी इक्कीस हज़ार दो सौ सत्तावन यानी five ninety seven marks, SC category एक लाख इकतीस हज़ार तीन सौ छप्पन चार सौ इक्यावन मार्क्स और एसटी कैटेगरी चार लाख चार हज़ार नौ सौ पच्चीस यानी दो सौ पचपन मार्क्स कट ऑफ रही है डेंटल गवर्नमेंट की। अब जिन कैंडिडेट का फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट नहीं हुआ है वो सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल हैं और जिनका फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट हो गया है वो गवर्नमेंट की कंडीशन में अलॉटेड कॉलेज में रिपोर्ट करें और प्राइवेट की कंडीशन में वो नोडल सेंटर पर रिपोर्ट करें। यहाँ पर आपको कॉलेज की ट्यूशन फीस और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने होंगे। उसके बाद आप सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल होंगे, आप सेकंड राउंड में अपग्रेड करवा सकते हैं। तो अगर यूपी के कुछ रूल्स अलग हैं इसमें, अगर आप फर्स्ट राउंड में सीट ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपकी सिक्योरिटी राशि जो है वो सारी जब्त हो जाएगी और सेकंड राउंड में आपको फिर से सिक्योरिटी डिपॉजिट करके फिर आप सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर फर्स्ट राउंड में आपको सीट अलॉट हो गई है और आप उस कंडीशन में उसमें ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो। दूसरी बात यह है कि अगर आपको अन्य कहीं सीट अलॉट हो गई है तो आप इसमें कुछ कंडीशन है, अगर अलॉटेड सीट का आप अलॉटमेंट लेटर दिखाएंगे तो आपको टेन परसेंट ट्यूशन फीस में से डिडक्ट करके बाकी सिक्योरिटी फीस के साथ में अमाउंट दे दिया जाएगा। अगर आप कहीं का अलॉटमेंट लेटर नहीं दिखाते हैं और वैसे ही सीट छोड़ना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपका फिफ्टी परसेंट ट्यूशन फीस का और फिफ्टी परसेंट सिक्योरिटी अमाउंट का पैसा जो है वो डिडक्ट करके फिर वो आपको वापस दिया जाएगा। तो इस प्रकार की कंडीशनें यूपी के फर्स्ट राउंड में है। तो अगर आपको सीट अलॉट हो गई है स्टेट से तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये जानकारी थी यूपी स्टेट की कट ऑफ और नेक्स्ट स्टेप के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।